साथ-साथ, साथ-साथ, एक बहुत स्पेशल चीज जो कि शायद ही आक्टिंग स्टूडियो में आपको देखने को मिलेंगे रोचकार, कैसे हैं आप सभी? तो इतनी बड़ी जगह है आपके सीखने के लिए यहाँ पर आप करेंगे बहुत सारी अक्टिंग एक्टिंग एक्साइजस, सौर से जादा एक्साइज़, सौर से जादा मोनो लॉग्स आप पर परफॉर्म करने वाले हैं यह सामनी जो आप देख रहे हैं, यह हमारा stage, यह special stage है, जहाँ पर आप खड़े हो करके सारी acting की activities करेंगे, exercises करेंगे, आप एक पर ध्यान से देखें, बहुत special हमने यहाँ पर Mac भी आप एको के लिए बिछा है, ताकि 15-20 लोग यहाँ पर आराम से खड़े हो करके सारी acting की exercises कर अगर मैं इसको हटा देता हूँ, तो यह मैं रहे हटा दिया chroma, अब है आपके लिए board, यहाँ पर मैं आपको lectures जो भी करवाओंगा, जो भी theory करवाओंगा, तो यह board आपके लिए है, वो artistic feel आपको मिलना चाहिए, ऐसा ना लगे कि आप एक छोड़े से close studio में खड़े उपर कर रहे हैं, आपको लगना चाहिए कि आप performance दे रहे हैं, और कैसे आपको पता लगेगा, जब आप यहाँ पर perform करेंगे, आपके students, जो आपके co-actors होंगे, यहाँ पर बैठके आपको देख रहे होंगे, और even हमने ऐसा design किया है कि जब भी आप महीने में perform करें, तो आपने क कैसा perform किया है, आपने क्या सीखा है, आपको कितना आता है, तो यहाँ पर आराम से बैठ करके, 20, 30, 50 लोग यहाँ पर आराम से बैठ करके, आपको देख सकते हैं, आपके performance को देख सकते हैं, ताकि उन्हें भी confidence आए कि आप जहाँ सीख रहे हैं, आप क्या सीख रहे हैं, बहुत जबर्दस तरीके से अच्छे thought process से हमने डिजाइन किया कि अगर करें तो अच्छा करें वरना ना करें आप लोगों की demand ही हमेशा से कि आपको मुझसे personally सीखना है मुंबई में आगे सीखना है तो लीजिए यह setup आपके लिए यह जो special section है आपके लिए यह आपको देता है पूरा garden वाला feel, garden वाला look तो यहाँ पर हम tables लगा सकते हैं, chair लगा सकते हैं, आपको कोई ऐसा scene करना है जहाँ पर आप गार्डन में हैं, आपनी girlfriend का, आपनी boyfriend का वेट कर रहे हैं कोई ऐसे improvisation acts अगर आपको करने हैं, आप सुभी से बेट के morning walk कर रहे हैं garden में, ऐसे बहुत सारे activities होती हैं जो की wooden floor पे नहीं करवाई जा सकती क्योंकि आपको फील ही नहीं आएगा, उसके लिए आपको proper setup चाहिए होता है, तो यह हमने एक proper setup आपके लिए यहाँ पर रखा हुआ है, आप सारे improvisation वाले acts यहाँ पर कर सकें, और यहाँ पे भी आराम से 10-15 लोग खड़े हो के activities कर सकते हैं, proper feel के साथ कर सकते हैं, और यह props करना है, यहाँ पर सीखना है आपको, क्या सीखेंगे यहाँ पर कही सारे शॉट्स होते हैं, जिसे actors परफॉर्म करते हैं, बोली लगने के बाद जो नीचे गिरते हैं फ्लोर पे, तो कैसे गिरते हैं, action sequences होते हैं, तो कैसे परफॉर्म करते हैं, तो जितने भी आप यहाँ देख रहे हैं, यह बैक्स देख रहे हैं, यहाँ पर पंचिंग बैक्स भी हैं, यह बहुत सारे प्रॉप्स हैं, जिनका आप इस्तमाल करेंगे, और सारे fight sequences भी सीखेंगे, तो यह बड़े-वाले mats भी आप दे सकते हैं पीछे, जो हम यहाँ पर कभी-कभी garden की जगह उसको इस्तमाल करेंगे, जाप अगर दो-तीन लोग fight कर रहे हैं, तो उन्हें कैसे perform करना होता है, कैसे cheat करना होता है, tools and techniques क्या होते हैं, कौनसे ऐसे tricks होते हैं, जिनका इस्तमाल करके, आप अपनी performance उसको और अच्छा बनाते हैं, तो वो सारी चीज़े आपको आपर सीखने को मिल आईए, सीखे, enjoy करेंगे, और अपने parents को भी proud feel करवाईए, और improvise करने के लिए ये भी तो है, Arial, इसका भी इस्तमाल आप करेंगे, लटकेंगे, कूदेंगे थोड़ा, चोटनी लगी, match बहुत है, साथ-साथ आप ये भी देखें, तो यहां पर कुछ बार्स हैं, जिनका आप इस्तमाल करेंगे, आप वेट कर रहे हैं किसी का, और आप इंफ्रोइजेशन के सारे acts कर रहे हैं, तो इसे बहुत सारी अरकते हम यहां पर करने वाले हैं, तो दोस्तों ये था एक छोटा सा टूर जो मैंने आज आपको कराया, इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी आपको कराया जाएगी, एक मौका, एक प्रोफेशनल से सीखनेगा, एक वोकिंग अक्टर से सीखनेगा, आप लोग मुझे काफी सालों से जानते हैं मेरे काम के बारे में, तो इसे मौका आपकी हाथ से छूटा नीची है, दोस्तों नीचे दिए के WhatsApp नमर पर तुरंद क्टर से सराइबाब मुझे के मुझे काफी औुर, एक वोकिंगे जान Scottish, क्राव Всеकुष मुझे का छिए मुझनेगा मुझे का व seems to be the दिर्ट के दूब एक रे मुझे